September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT LOVERS111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस आज मैं ईश्वर का संदेश लेकर आई हूँ आप सभी के लिए, क्योंकि ईश्वर का संदेश वो होता है जिससे हमें आगे बढ़ने का रास्ता समझ में आता है, गाइडेंस मिलती है, हमारी अवेकनिंग होती है, है ना। तो अगर हम ईश्वर के बताए हुए रास्तों पर चले ना गाइस, तो इंसान कई समस्याओं से बचता है, है ना। तो इसी वजह से मैं बीच-बीच में गाइडेंस के तरीके से जो है ईश्वर का संदेश वाला रीडिंग मैं लेकर आती हूँ आप सभी के लिए। इसलिए लेकर आती हूँ कि आप सिर्फ देखकर भूलो मत। मैं चाहती हूँ कि आप उनके कदमों पर चलो, वहाँ पर जो आपको रास्ते समझाए जाते हैं, जो आपके लिए, जो आपकी भलाई के लिए होते हैं, तो उसे आपको अप्लाई भी करना है अपनी ज़िंदगी में, है ना, ताकि कुछ सुकून आपको मिल सके। क्योंकि लोग तो जो है सिर्फ हमें गलत रास्ते पर लेकर जाते हैं, पर ईश्वर ही एक ऐसा, ऐसा सोर्स है जो हमें, जो हमारे मददगार होते हैं, जो हमें सच्चा, सच्ची जो है चीज़ें हमें गाइड करते हैं, हमें सही रास्ता दिखाते हैं। इनके अलावा, अलावा जो है दुनिया में और कोई नहीं है जो हमारी अच्छाई के बारे में सोचता है, जो हमारी भलाई के बारे में सोचता है, है ना। हाँ, माता-पिता है जो हमेशा हमारे साथ रहते हैं, पर माता-पिता के बाद अगर कोई सोर्स है, कोई शक्ति है, कोई ताकत है, तो वो है ईश्वर, है ना। जिसे, जिसी भी रिलीजन से आप बिलोंग करते हो, है ना, इट डजेंट मैटर, सबकी आस्था होती है, सबका अपना अपना फेथ होता है, है ना। तो चलिए देखते हैं कि ईश्वर को आपकी परिस्थितियों के बारे में क्या पता है, वो आपको कौन से सुझाव देना चाहते हैं, कौन सा मार्गदर्शन करना चाहते हैं, इसी पर आज हमारी रीडिंग होने वाली है। तो पाइल पर जो है मैंने आज, अ, ज़ोडिएक साइन रखे हुए हैं और ज़ोडिएक साइन आपको अपने लिए सेलेक्ट करना है। अगर आपको मालूम है तो ठीक है, नहीं मालूम तो आप एंजल नंबर से भी चुन सकते हो। तो पाइल नंबर वन में है Aries, Gemini, Leo, Libra, Sagittarius और एक्वेरियस, मेष, मिथुन, सिंह, तुला, धनु और कुंभ, ठीक है। Aries, Gemini, Leo, Libra, Sagittarius और एक्वेरियस, मेष, मिथुन, सिंह, तुला, धनु और कुंभ। इसमें है एंजल नंबर ट्रिपल टू, ठीक है। तो आप एंजल नंबर से भी सेलेक्ट कर सकते हो अगर बाई चांस आपको अपना राशि नहीं मालूम। पाइल नंबर टू में है Scorpio, Capricorn, Pisces, Taurus, Cancer और वर्गो, वृश्चिक, मकर, मीन, वृष, कर्क और कन्या। Scorpio, Capricorn, Pisces, Taurus, Cancer, Virgo, वृश्चिक, मकर, मीन, वृष, कर्क और कन्या। और इसमें है एंजल नंबर ट्रिपल वन, ठीक है। तो गाइस अपने पाइल को चुनिए और जो भी रीडिंग पर निकल कर आता है उस, उस फुटस्टेप्स को आपको फॉलो करना है, उस गाइडेंस को आपको अपनी ज़िंदगी में शामिल करना है, उसी हिसाब से आपको अपनी ज़िंदगी आगे बढ़ानी है, ठीक है। तो चलिए इतना कहते हुए आपकी परेशानियां भी देखेंगे, ठीक है, कि आपकी ज़िंदगी की परेशानियां क्या है, तकलीफें क्या है, है ना, और उसका सॉल्यूशन क्या है। सॉल्यूशन ही मेन जो है मुद्दा होता है रीडिंग का, है ना, तो वो भी हम देखेंगे। तो गाइस चलिए अब स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग पाइल नंबर वन से। आई होप आपने मैनिफेस्ट किया हुआ है, आई होप आपने प्रेयर्स कर ली है और उसके बाद पॉजिटिविटी के साथ ही पाइल को सेलेक्ट किया है, इतना मैं यकीन करती हूँ क्योंकि मैंने आज तक आपको सिखाया ही यही है, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पाइल नंबर वन की रीडिंग।
Angel number triple two and we have Aries, Gemini, Leo, Libra, Sagittarius और एक्वेरियस, है ना। तो सबसे पहले जो रीडिंग है वो हम स्टार्ट करेंगे एनर्जी ऑरिकल कार्ड से। आपकी एनर्जी देखना है मुझे कि कैसी एनर्जी में हो आप। The thinking man, masculine energy यहाँ पर निकल कर आई है नंबर 46 पर। आप जानते हो टैरोट में जेंडर नहीं होता है, है ना। And we have door to romance number 33 यहाँ पर निकल कर आया है। ये तो आपकी एनर्जी से निकल कर आए हुए कार्ड्स है गाइस। अब मैं एंजल की तरफ से भी दो गाइडेंस लेना चाहूंगी। <laughs> ये जो है टेन ऑफ वैंड्स की एनर्जी निकल कर आई है। And we have knight of swords. Okay, चलिए यूनिवर्स की तरफ से भी मैसेज लेंगे गाइज, उसके बाद टैरोट से रीडिंग करेंगे। आपको रीडिंग लास्ट तक देखनी है क्योंकि मैं साईं बाबा की तरफ से भी आपके लिए गाइडेंस लूंगी, एंजल की तरफ से भी मैं दूसरे डेक से मैसेज लूंगी, है ना। तो आपको पूरा का पूरा रीडिंग फुल देखना है, फुल वॉच करना है और अपनी ज़िंदगी में अप्लाई भी करना है। Oh my God, look at this guys. यहाँ पर एक कार्ड आया भी था डोर टू रोमांस का, और यहाँ पर देखिए द लवर्स का कार्ड जो है निकल कर आ चुका है। क्या बात है, यूनिवर्स ने आपको लवर्स वाली ब्लेसिंग भेजी है यहाँ पर, क्योंकि ये यूनिवर्स का डेक मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। Clinging to the past, We have the outsider. चलिए इन कार्ड्स की रीडिंग हम पहले करेंगे और टैरोट की बारी बाद में आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो आज नंबर्स इंपॉर्टेंट मुझे नजर आते हैं वो है नंबर टेन। इसके अलावा नंबर फाइव इंपॉर्टेंट है, फाइव बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो बार रिपीट होकर आया है। नंबर सिक्स भी इंपॉर्टेंट हो सकता है यहाँ पर गाइस, ठीक है। तो चलिए आप बताते हैं कि ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। सबसे पहले हम यूनिवर्स के द्वारा जो निकाला गया एनर्जी है, कार्ड्स है, जो ब्लेसिंग्स है या फिर जो प्रॉब्लम्स है उनके बारे में ही डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले नंबर फाइव यहाँ पर रिपीट होकर दो कार्ड्स आए हैं और ये है cleansing to the past. Universe को लग रहा है, ईश्वर को लग रहा है गाइस कि आप जो है बिल्कुल अपने पास्ट की चीज़ों से जो है बाहर नहीं निकल पा रहे हो। पास्ट की चीज़ें आपका दम घोट रही है, पास्ट की बातें, पास्ट की यादें, मेमोरीज जो होती है, है ना, वो चीज़ें जो है आप भुला नहीं पा रहे हो। आपके दिमाग पर घर घर करके बैठी हुई है पास्ट की बातें। अब पास्ट में ऐसा कुछ आपकी ज़िंदगी में डेफिनेटली हुआ है जो आपको प्रेजेंट में भी जो है परेशान कर रहा है ना। तो यूनिवर्स ने आपके लिए ये कहा है कि क्या आप अब भी पास्ट में ही उलझे हुए हो कि आपने अपने फ्यूचर के बारे में आप कुछ सोच नहीं पा रहे, अपने प्रेजेंट सिचुएशन में आप कुछ कर नहीं पा रहे हो क्योंकि आपका दिमाग बिल्कुल ही यहाँ पर ज़बरदस्त तकलीफ में जो है ईश्वर को नजर आता है, है ना। आप देखिए, आप छुपने की कोशिश कर रहे हो, आप भागने की कोशिश कर रहे हो, आप भूलने की कोशिश कर रहे हो, पर कुछ भी कर लो, है ना, पर ये पास्ट ऐसा है आपका जो आपको छोड़ नहीं रहा, जिससे पीछा आपका छूट नहीं रहा। तो पहली एनर्जी आपके लिए निकल कर आई है। अब आया है आउटसाइडर का कार्ड और ये कार्ड जब भी मैं देखती हूँ, मैंने कई बार आपसे कहा है कि ये कार्ड, ये एनर्जी मेरा दिल तोड़ देती है। कहीं ना कहीं आपको लग रहा है ऐसा कि you know कि आपकी किसी को परवाह नहीं है, आपकी ज़रूरत किसी को नहीं है, है ना। आप सभी सभी इंसान या जो भी जो भी आपके सराउंडिंग्स में है, जैसे भी लोग आपके आसपास है, चाहे वो अपने हो, चाहे वो बेगाने हो, चाहे वो आपके क्लोज फ्रेंड्स हो, आपकी फैमिलीज हो, आपका प्यार हो, आपका रिश्ता हो, आपको कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि आपको कभी उन लोगों में शामिल नहीं किया गया। आप हमेशा अपने आप को एक जो है स्ट्रेंजर की तरह, एक अनजान इंसान की तरह दूसरों की ज़िंदगी में महसूस करते हो, जो कभी आपको अपने सुख में शामिल नहीं करते, जो कभी आपको साथ अपने साथ नहीं रखते, जो हमेशा आपके साथ भेदभाव वाला बिहेवियर करते हैं। तो आप एक एक ऐसे ऐसे कंडीशन में अभी यहाँ पर नजर आते हो ना कि आप बहुत कोशिश कर रहे हो, है ना, दूसरों के साथ मिलने की, दूसरों की ज़िंदगी में शामिल होने की, पर आपको लगता है कि किसी को आपके साथ की ज़रूरत नहीं है, आपको हमेशा बाहर जो है उठाकर फेंक दिया जाता है, है ना। मतलब आप अनवांटेड हो। आउटसाइडर का मतलब क्या होता है कि आप दूसरों के लिए अनवांटेड हो, जिसकी किसी को कभी ज़रूरत नहीं होती। तो आपकी एनर्जीज में भी ये एक दर्द है, ये एक तकलीफ है कि आप जो है उन चीज़ों में जो है शामिल नहीं हो पाते, उन लोगों के बीच में अपने आप को प्रेजेंट नहीं कर पाते जिनको आप चाहते हो, जिनके साथ आप रहना चाहते हो, जिनके साथ आप ज़िंदगी बिताना चाहते हो, जिनके दुख में जो है आप दुखी होना चाहते हो, जिनकी खुशियों में भी आप जो है खुशी महसूस करना चाहते हो, पर वो लोग आपको जगह नहीं देते। आप हमेशा अनवांटेड की तरह, आउटसाइडर की तरह दूसरों की ज़िंदगी में अपने आप को पाते हो। अब ये पर्टिकुलर एनर्जी हो सकता है कि किसी एक इंसान के लिए आप ऐसा महसूस कर रहे हो, या फिर हो सकता है कि आप बहुत सारे लोगों के लिए ऐसा महसूस कर रहे हो कि हर हर वो शख्स जो आपके साथ कनेक्टेड है वो आपको ऐसा महसूस करवा देता है, है ना, कि आप एक आउटसाइडर हो, स्ट्रेंजर हो, अनजान शख्स हो, आपकी ज़रूरत नहीं है, है ना, आपके बिना ही ये लोग खुश है। तो इस तरीके का जो है एक फीलिंग आपके मन के अंदर में जो है ईश्वर को नजर आ रहा है। अब देखिए थिंकिंग मैन का कार्ड आया है, ये बताता है कि बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करने वाले इंसान हो आप, है ना। ज़िंदगी में देखिए यहाँ पर भी जो क्लिंगिंग टू द पास्ट का कार्ड आया था, यानी कि पास्ट में ही अटके रहना, पास्ट में ही झूलते रहना, पास्ट से जो है निकल नहीं पाना। और सेम वही चीज़ यहाँ पर भी निकल कर आई है कि आप बहुत ज़्यादा इफ़ बट वाई में लगे रहते हो, ऐसा क्यों, वैसा क्यों, क्यों हो गया, कैसे हो गया, आखिर क्या था, है ना। तो इन सारी चीज़ों का जवाब आपको मिलता नहीं है और आप अपने आप को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देते हो, बहुत ज़्यादा आप अपने आप को ही सताते हो। आप ना एक प्रकार से कहे तो आप अपने खुद के ही दुश्मन बन गए हो। आपका जो माइंड है ना वो आपका दुश्मन बन गया है, क्योंकि आप जो है अच्छी चीज़ें ज़्यादा सोच नहीं रहे हो। आपके माइंड में हमेशा ही जो है बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी ने घर कर लिया है। आप शायद खुद को प्यार नहीं करते, आप जो है खुद की रिस्पेक्ट नहीं करते, आप हमेशा दूसरों के बारे में ज़्यादा सोचते हो कि लोग ऐसा क्यों करते हैं, लोग ऐसा क्यों सोचते हैं, है ना। हो सकता है कि आप ओवर थिंकिंग थिंकर हो, क्योंकि इसलिए आप ओवर थिंकिंग कर रहे हो क्योंकि आपके साथ कुछ ऐसा गलत हुआ है, वरना इंसान ऐसी नेगेटिव चीज़ें नहीं सोचेगा, है ना, कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है। तो डेफिनेटली पास्ट में अगर कुछ नहीं हुआ है तो आज आप प्रेजेंट सिचुएशन में चीज़ों को जो है सोच नहीं रहे होते। तो आप एक बहुत ही ज़्यादा एक ऐसे इंसान हो गाइस ना, जो छोटी छोटी चीज़ों से भी हर्ट हो जाते हो, छोटी छोटी चीज़ें आपको दर्द दे जाती है। आपकी खुशियाँ भी छोटी चीज़ों में ही बसी है और आपका दर्द का कारण भी छोटी चीज़ें ही होती है। मतलब आपको कोई बहुत बड़ा इशू नहीं चाहिए, बहुत बड़ा मसला नहीं चाहिए, है ना। छोटा छोटा ही कोई आपको हर्ट भी कर जाए ना, वो आपको जो है बहुत दिनों तक आपको वो वो कही गई बातें, है ना, आपको सताती रहती है। तो इस तरीके से ओवर थिंकर आप यहाँ पर नजर आते हो। चलिए दूसरे कार्ड्स के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर जो एनर्जीज निकल कर आई है, अब ये कार्ड्स क्या बताते हैं, देखिए। Working too hard or too many hours, the need for balance in life, let others help you, health problems due to stress. ईश्वर को लग रहा है कि आप एक बहुत ही हार्ड वर्किंग पर्सन भी हो, घंटों घंटों जो है आप अपने आप को बिजी रखने की कोशिश करते हो, लेट आवर्स तक आप काम करते रहे करते रहते हो। ज़रूरी नहीं कि आपके पास बाहर का ही काम हो, आप किसी के किसी के साथ जॉब करते हो, बिजनेस करते हो, ऐसा नहीं है। यहाँ पर जो है टेन ऑफ वैंड्स की एनर्जी बर्डन को दिखा रही है, बोझ को दिखा रही है, है ना, कि आप जो है अपने आप को बिजी रखने के लिए ही सही, अपने माइंड को जो है डाइवर्ट करने के लिए, अपने माइंड को स्थिर रखने के लिए, क्योंकि आपका माइंड स्थिर नहीं है, हर पल सोचता ही रहता है ना, तो कहीं ना कहीं जो है टू मच हार्ड वर्क कर रहे हो, लेकिन उसका फल आपको मिल नहीं पा रहा है ना। आपकी जिंदगी में बैलेंस की कमी है, ईश्वर को लग रहा है। ये देखिए आपके आपके लिए जो है एनर्जी से निकले हुए कार्ड्स हैं, आपकी एनर्जी है जो मैं यहाँ पर बता रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा काम करना, अपने आप को जो है बिजी रखने की कोशिश करना, पर आप अपनी लाइफ को बैलेंस नहीं कर रहे हो, क्योंकि लाइफ में जो है काम के अलावा, स्ट्रेस के अलावा, ओवर थिंकिंग के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती है, पर आप वहाँ पर ध्यान ही नहीं दे रहे, है ना। बस अपने आप को जो है आपने एक तरीके एक तरीके से you know आपने अपने आप को एक गुलाम बना रखा है, लोगों का गुलाम बना रखा है, है ना। आपने जो है वर्क वर्कोहॉलिक जिसे हम कहते हैं ना, कि हमेशा काम करते रहो, हमेशा कुछ ना कुछ करते रहो और अपने आप को बिजी रखते रहो। पर जितना भी अपने आप को बिजी रखो, देखो गाइस आपका हाल तो वही है, है ना। दिन भर अपने आप को जो है काम में लगा लगाओगे और रात में जो है फिर से वही सारी चीजें सोचने लगोगे, तो फायदा क्या हुआ, है ना। आपके अंदर एक बहुत बड़ा बर्डन है, एक तूफान है आपके अंदर, है ना। आप अपनी जिंदगी को बैलेंस बिल्कुल भी नहीं कर पा रहे हो। ईश्वर यहाँ पर आपसे कह रही है कि अगर आपसे चीजें बैलेंस नहीं हो रही, अगर आपके पास सॉल्यूशन नहीं है, अगर आपको रास्ते जो है नहीं दिख रहे हैं, अगर आपको लग रहा है कि आप थक चुके हो, टायर्ड हो चुके हो, तो ऐसे वक्त जो है आपको दूसरों से मदद लेनी चाहिए। मदद इन द सेंस यहाँ पर क्या कहा गया है, है ना, गाइडेंस की मदद आप ले सकते हो, है ना। अगर आप काम से थक गए हो तो वहां पर जो है आप फैमिली मेंबर्स से मदद ले सकते हो। आप अपना दुख हल्का करो। मदद लेने का मतलब है कि आपके मन के अंदर जो भी दर्द है, जो भी तकलीफ है, जो आप अकेले अपने अंदर घुटन जो महसूस करते हो, उसे शेयर करो, उसे हल्का करो, चाहे वो मदद लेकर ही क्यों ना हो। क्योंकि आपको आपके मन के अंदर एक आपने छवि बना रखी है ना कि लोग मुझे आने नहीं देंगे, लोग लोगों को मेरी परवाह नहीं है, मेरी कदर किसी को नहीं है, मैं तो सभी के लिए जो है बेगा, बेगाना जैसा हो चुका हूँ या हो चुकी हूँ, है ना। तो आप जो है डरते हो, लोगों से शेयर करने में भी आप डर रहे हो कि कहीं वो आपको फिर से जो है अलग ना कर दे, है ना। तो ईश्वर आपसे कह रहे हैं कि ऐसे नहीं चलेगा, आपको अपना बर्डन कुछ और लोगों को भी देना होगा। आप ऐसे जो है घुट घुट कर अपनी ज़िंदगी जी नहीं सकते, आप दूसरों के लिए मर नहीं सकते, क्योंकि दूसरों के लिए आप जितना भी करो वो हमेशा कम ही होता है ना। तो अपने आप को थोड़ा सा अपने अपने लिए समय निकालो, अपने आप, अपने आप से प्यार करो, उन चीज़ों को करो जिसमें आपका इंटरेस्ट होता है, मन होता है। दूसरों के लिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा आप कर रहे हो गाइज, है ना। Health problems due to stress, देखिए आप में से कुछ लोगों को जो है हेल्थ इश्यूज भी हो गए हैं, है ना। आपको आपको प्रॉब्लम हो रही है, हो सकता है कि आपकी कमर में बहुत दर्द होता है, हो सकता है कि आपके इस ओवर थिंकिंग की वजह से, है ना, आपके सर में दर्द होता है, आपको माइग्रेन की प्रॉब्लम हो चुकी है, है ना, एंग्जाइटी की प्रॉब्लम आपको हो, हो चुकी है, डिप्रेशन के शिकार आप हो चुके हो। तो इन सारी चीज़ों के पीछ का, बीच, पीछे का एक ही चीज़ है, वो है स्ट्रेस, तनाव। यहाँ पर साफ साफ वो वर्ड यूज हो चुका है। आप देखिए यहाँ पर स्ट्रेस का जो है यहाँ पर एक वर्ड इस्तेमाल हुआ है, स्ट्रेस यहाँ पर आया है, तो स्ट्रेस की वजह से ही ये सारी तकलीफें आपको हो रही है। अब ये कार्ड आया है यहाँ पर, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। ये नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। This is a focus driven defensive events that move with great speed. अब यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि बहुत जल्द आपकी जिंदगी, जिंदगी में एक ऐसा समय आ रहा है, एक ऐसा मौका आ रहा है कि आप जो है ना अपने प्रॉब्लम्स को जो है डिफेंड करते हुए, प्रॉब्लम्स को मात देते हुए, है ना, खुद को प्रोटेक्ट करते हुए बहुत स्पीड से जो है, ग्रेट स्पीड का वर्ड यहाँ पर आया है और ये कह रहा है कि बहुत स्पीड आपकी जिंदगी में आने वाली है, है ना। आप जो है बिल्कुल अपने गोल पर फोकस होने वाले हो, अपने एम पर फोकस होने वाले हो, है ना। डिफेंसिव का मतलब क्या होता है, खुद को डिफेंड करना, खुद को प्रोटेक्ट करना दूसरे लोगों से और अपने जो है गोल, अपने मकसद की तरफ आगे बढ़ना। और ये जो है समय आ रहा है, आप एक बहुत बड़ा डिसीजन भी लेते हुए नजर आए हो। Choose intellectual responses to challenges rather than emotional. एक आपके लिए गाइडेंस यहाँ पर क्या आई है कि ज्यादा इमोशनल मत हो, ज्यादा भावनाओं में मत बहो, मत बहो, है ना, बहते चले नहीं जाना है भावनाओं में, क्योंकि आप भावनाओं से जुड़े हुए इंसान हो, तभी तो आपको इतना ज्यादा तनाव होता है कि लोग ऐसा क्यों कर जाते हैं, मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, है ना। तो भावनाओं में नहीं बहना है, वो फैसले लेने हैं जो आपके लिए ठीक है। चैलेंजेस को आपको एक्सेप्ट करना है, पर एक्सेप्ट भी कैसे करना है, डट कर उसका सामना करना है, है ना। किसी के लिए खुद को मारने की, खुद को मिटाने की अब जरूरत नहीं है। यहाँ पर कहा गया है सडन और unexpected changes, review your options carefully. बहुत जल्दी जो है अनएक्सपेक्टेड चेंजेस आपकी जिंदगी में होने वाली है, अनएक्सपेक्टेड घटनाएँ आपकी जिंदगी में होने वाली है। पर जब भी आप किसी ऑप्शन की तरफ बढ़ते हो, है ना, तो आपको जो है केयरफुल होकर उन ऑप्शंस को चुनना है, है ना। मतलब जल्दबाजी में फैसला नहीं लेना है, जल्दबाजी में लोगों के हाँ में हाँ नहीं मिलानी है। आपको जो है केयरफुल होकर ही अपने लाइफ के फैसलों को लेना है, आगे बढ़ना है, चैलेंजेस को स्वीकार करना है। अब यहाँ पर आया है वो कार्ड जो तो ईश्वर की ब्लेसिंग ही है, है ना। यहाँ पर निकल कर आया है कि बहुत जल्दी देखिए लवर्स का कार्ड आया है, ये बताता है यहाँ पर देखिए आपकी सिंगल एनर्जी है ही नहीं। हालाँकि मैं आपकी रीडिंग कर रही हूँ, बाकी सारी जगह पर आप अकेले नजर आए हो, तन्हा नजर आए हो, तकलीफों का सामना करते हुए नजर आए हो, पर एक ऐसा कार्ड यहाँ पर आया है जो बताता है कि अब आप सिंगल नहीं रहने वाले, है ना। लवर्स का कार्ड आया है, ईश्वर आपको संदेश दे रहे हैं कि आपने बहुत संघर्ष किया है, आपने अपनी ज़िंदगी की हर तकलीफ़ों को है ना अकेले झेला है, पर आपके लिए जो है ईश्वर ने एक ऐसा सोलमेट तैयार किया है जो आपसे बहुत बेइंतहा प्यार करता है, है ना। आपको कहीं और सक्सेस मिले ना मिलेगा इस, है ना, कहीं और आप जो है तरक्की कर पाओ या ना कर पाओ, पर प्यार के मामले में, रिश्ते के मामले में ईश्वर आपको ब्लेसिंग दे रहे हैं कि आपको आपका सोलमेट यहाँ पर दिया जा रहा है। एक ऐसा इंसान दिया जा रहा है जो आपको प्यार करेगा, जो आपको समझेगा, जो आपकी केयर करेगा, जो आपको फिर से आउटसाइडर जैसा महसूस नहीं करने देगा, है ना। तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि आपका संबंध जो है इस सोलमेट के साथ है, जिसके वजह से हो सकता है कि आप इस इंसान से मिल चुके हो, हो सकता है कि आप इस इंसान से प्यार भी कर बैठे हो, हो सकता है कि इस इंसान की ही यादों में आज आप तड़प रहे हो। तो जो भी है कंडीशन गाइज, ये सोलमेट आपके लिए सुरक्षित किया जा चुका है, जो आपको समझेगा भी, जो आपके साथ चलेगा भी, जो आपको ज़िंदगी भर साथ भी देगा, आपको हमेशा प्यार ही करता रहेगा। तो ऐसा सोलमेट आपको बहुत जल्द मिल रहा है। और यहाँ पर हमें ये एनर्जी मिली भी थी, है ना, कि आप जो है सारी समस्याओं का समाधान करते हुए, है ना, लड़ते हुए आप जो है आगे बढ़ते हुए यहाँ पर नजर आए हो, है ना। तो शायद आपका ये बढ़ना, आपका जो ये स्पीड है वो आपको सोलमेट के साथ ही लेकर जो है सोलमेट की तरफ ही लेकर जा रहा है, है ना। तो ये एक ब्लेसिंग है यूनिवर्स की तरफ से, ईश्वर की तरफ से जो आपको दी जा रही है। अब देखिए डोर टू रोमांस, यानी कि अब वक्त आ गया है पास्ट की चीज़ों से पीछे निकलने का, पास्ट की चीज़ों को पास्ट में ही छोड़ने का, क्योंकि यहाँ पर डोर टू रोमांस का एनर्जी आ चुका है। ये दरवाज़ा देखिए, यहाँ पर एक दरवाज़ा है जो बंद है, है ना, देख लो, यहाँ पर एक दरवाज़ा है जो बंद है और यहाँ पर एक दरवाज़ा है जो खुल चुका है। कहने का मतलब क्या है कि आपकी ज़िंदगी में रोमांस ईश्वर भेज रहे हैं, सोलमेट तो भेज ही रहा है, सोलमेट के साथ साथ रोमांस भी आपकी ज़िंदगी में आ रहा है। बहुत दुखी हो, बहुत थक गए हो, आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी ज़िंदगी में you know romance तो दूर की छोड़ो, ज़िंदगी में सांस लेने की भी फुर्सत नहीं है, दूसरों के लिए जीते जीते अपनी ज़िंदगी जो है कहाँ चली गई पता नहीं है, अपने लिए खुद के लिए जीना, है ना, ये तो आपने कभी किया ही नहीं है। तो अब देखिए वो डोर ओपनिंग हो रहा है, जिस जिस दरवाजे के पीछे आप जाना चाहते हो, जिस जिस दरवाजे के ताले को खोल कर आप जो है आगे बढ़ना चाहते हो, है ना, ज़िंदगी में खुश होना चाहते हो, यानी कि रोमांस वाला वो दरवाज़ा खुल चुका है। रोमांटिक पार्टनर आपको यहाँ पर मिल रहा है। साथ ही साथ देखिए डोर टू रोमांस, यानी कि इस पार्टनर के साथ आपकी जो है रोमांस भरी, है ना, आगे की ज़िंदगी आपको मिलने वाली है। तो इतने सुपर्ब कार्ड्स आए हैं गाइस, क्या बताऊं। तो चले फटाफट से अब हम टैरोट से भी कुछ कार्ड्स लेंगे और आपको पूरी रीडिंग हम देंगे गाइस, ठीक है। तो चलिए टैरोट से भी निकाल लेते हैं।
Five of pentacles, फिर से नंबर फाइव आपके लिए आया है guys. Ace of swords, six of pentacles. आपकी ज़िंदगी में बैलेंस नहीं था, यही कहा गया था जब एनर्जी से मैंने निकाला था कि बैलेंस करने की ज़रूरत है, और देखिए बैलेंसिंग की एनर्जी यहाँ पर डेफिनेटली आ चुकी है। Eight of Pentacles. And we have the lovers again, guys. Look at this. Look at this. कैसा जो है मैच होकर आया है, जो सेम यूनिवर्स ने आपके लिए भेजा था वही कार्ड, वही एनर्जी हमें फिर से यहाँ पर दोबारा मिल चुकी है, टकरा चुकी है। तो चलिए टैरोट से हम देखते हैं कि यहाँ पर आखिर क्या निकल कर आया है। जेमिनाई आज स्ट्रॉन्ग कंडीशन पर है, स्ट्रॉन्ग पोजीशन पर है। तो देखिए इन कार्ड्स को देखकर भी वही लगता है कि फाइव ऑफ पेंटिकल्स आया है, जो ये बता रहा है कि आपको किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा डर सता रहा है, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हो, तनाव में हो कि आपको किसी ने निकाल कर बाहर का रास्ता दिखा दिया है, आपको अपनी ज़िंदगी से अलग कर दिया है। देखिए यही एनर्जी है जो यहाँ पर आई है निकल कर, है ना। आप बहुत ज़्यादा डरे हुए हो, आप अपने एक अंदर के एक डर में जो है ज़िंदगी को जी रहे हो, आप किसी से मिलना नहीं चाहते, किसी को अपना दर्द बताना नहीं चाहते, है ना। आप, आप जो है बहुत ज़्यादा, आपको ऐसा लग रहा है ना कि किसी को आपकी ज़रूरत नहीं है, कोई नहीं है इस दुनिया में जो आपको समझता है, कोई नहीं है जो आपको प्यार करता है, कोई नहीं है जो आपका साथ देना चाहता है। तो एक बहुत ही खौफ वाला, डर वाला एक एनर्जी आपके मन के अंदर समाया हुआ है गाइज, जो कहीं ना कहीं पास्ट के एक्सपीरियंस से जाकर जुड़ता है। यानी कि पास्ट में कुछ ऐसा हुआ है तभी जाकर तो जो आपको ऐसा लग रहा है ना कि अबंडेंट इश्यूज वाली एनर्जी होती है, है ना, कि दरवाज़ा आपने खुद ही बंद कर लिया है, क्योंकि आप सोचते हो है ना कि आपकी जब किसी को ज़रूरत ही नहीं तो वो दरवाज़ा मैं क्यों खोलूँ, मैं किसी को अपनी ज़िंदगी में क्यों आने दूँ, मैं अकेली रोती हुई, मैं बिलखती हुई, मैं दर्द में हूँ, किसी को जब मेरी परवाह नहीं है तो अब मुझे भी किसी की परवाह नहीं है। तो इस तरीके से एक you know past की चीज़ों की वजह से, पास्ट की घटनाओं की वजह से आपने अपना एक धारणा ऐसा बना लिया है, ओपिनियन ऐसा बना लिया है कि लोग आप, लोगों को आपकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर आ गया है देखिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी जो बताती है कि जो जिस बैलेंसिंग की कमी आपकी ज़िंदगी में थी, यानी कि बैलेंस ज़िंदगी में हुआ नहीं, इसी वजह से आप कतरा रहे हो, इसी वजह से अब आप लोगों से दूर होने की कोशिश कर रहे हो, इसी वजह से आप देने से डर रहे हो, है ना, क्योंकि आप देकर थक चुके हो, देकर आपने देख लिया है, पर अब आपकी ज़िंदगी में जो ईश्वर है वो बैलेंस पैदा कर रहे हैं। आप, आपके एफर्ट्स के बदले आपको एफर्ट्स ही दिया जाएगा, आपके प्यार के बदले आपको प्यार ही लौटाया जाएगा, आपके इन्वेस्टमेंट के बदले आपका रिटर्न जो है, इन्वेस्टमेंट जो है वो डबल होकर आपको मिलेगा। यानी कि ईश्वर जो है ज़िंदगी में आपकी बैलेंस को जो है ला रहे हैं। और देखिए एस ऑफ सोर्ड्स की जो एनर्जी आई है ये स्पीड को दिखाती है, ये जीतने को दिखाती है, ये ये जो है रफ्तार को दिखाती है, लाइफ में आगे बढ़ने को दिखाती है, साथ ही साथ ये जो है new new brand new beginning को भी दिखाती है। तो आपके लाइफ में कई जगह पर जो है नई बिगनिंग, नई शुरुआत होती हुई नजर आई है और यहाँ पर जो है आपकी जीत भी हासिल होने वाली है। एट ऑफ पेंटिकल्स बता रही है कुछ चीज़ें जो आपकी ज़िंदगी में बिगड़ी हुई है, चाहे वो कोई भी है, है ना, कोई भी किसी इंसान के साथ का कोई रिश्ता खराब हुआ है, किसी दोस्त के साथ का कोई रिश्ता खराब हुआ है, अपने लवर के साथ या अपने बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड या मैरिड अगर आप हो तो अपने अपने हस्बैंड या वाइफ के साथ अगर आपका रिश्ता खराब हुआ है, कहीं पर भी अगर आपको लग रहा है, है ना, कि रिश्ते में दरार आई है, रिश्ता टूटा है, है ना, या फिर ये एनर्जी जाकर जुड़ती है कैरियर से भी या फिर काम से भी जुड़ती है, तो वहाँ पर देखिए आपका मेंटेनेंस हो रहा है, यानी कि अब जो है चीज़ें ठीक हो रही है, है ना। आप जो है पैसिव नहीं, आप एक्टिवली यहाँ पर जो है चीज़ों को ठीक कर रहे हो, चीज़ों का चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता आपकी ज़िंदगी में जो है बन रही है, है ना, क्योंकि बिगड़ चुकी है, है ना, बिगड़ने की वजह से ही तो आप ज़िंदगी में इतना ज़्यादा पास्ट को लेकर परेशान हो, आप, आप तकलीफ में हो, आप दर्द में ओवर थिंकिंग कर रहे हो, ओवर स्ट्रेस ले रहे हो, है ना, एंग्जाइटी की दवाइयाँ खा रहे हो, है ना, डॉक्टर्स को दिखा रहे हो, आपने अपनी अपनी हालत ऐसी बना रखी है। तो अब देखिए चीज़ों में सुधार होती हुई आपकी जो है नजर आई है, ठीक है। Eight of pentacles, very beautiful energy, very beautiful guidance, ठीक है। अब यहाँ पर फिर से लवर्स रिपीट होकर आ गया है। अब मैं क्या बताऊँ आपको इस कार्ड के बारे में, मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि ज़िंदगी में जिस चीज़ की कमी है, सक्सेस की अगर कमी है, प्यार की कमी है, कोई ऐसा इंसान जो आपको समझे, जो आपकी वैल्यू करे, जिसका, जिसका आपके लिए सिर्फ, सिर्फ मन में सिर्फ प्यार हो, कोई इंटेंशन, गलत इंटेंशन ना हो, तो वैसा सोलमेट है ना, सक्सेस इन रिलेशनशिप जिसे हम सीधे शब्दों में कहें तो सक्सेस इन रिलेशनशिप है ना, वो इंसान, समझदार इंसान जो आपके लिए पागल होगा, जो आपको ही चाहेगा, आपके अलावा किसी के बारे में सोचेगा नहीं, तो वो सोलमेट जो है बहुत जल्द आपकी लाइफ में एंटर हो रहे हैं। ईश्वर आपसे यही संदेश दे रहे हैं कि बाकी जगह पर जो है आपको सक्सेस मिले ना मिले, है ना, प्यार में जो है अब आपको धोखा नहीं मिलेगा।
आपका हम सफ़र ईश्वर ने तय कर दिया है, आपके हम सफ़र को ईश्वर ने चुन लिया है और बहुत जल्द इस हम सफ़र के साथ आपकी बिगनिंग भी हो रही है। तो आप ज़्यादा घबराने की, डरने की, है ना, अपने आप को अकेला महसूस करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है गाइस, ठीक है। बहुत ही पॉजिटिव आपके लिए रीडिंग निकल कर आई है। चलिए देखते हैं साईं बाबा आपसे क्या कहना चाहते हैं, साईं बाबा की तरफ से आपके लिए संदेश क्या है। Life is a school, learn and soar. तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि हमारी जो ज़िंदगी है ना गाइस, हमारी जो जीवन, हमारा जो जीवन है वो एक स्कूल की तरह ही है। तो इससे हमें क्या करना है, इससे हमें सीखना है, सबक सीखना है, है ना। क्योंकि हम जब तक स्कूल नहीं जाते, बहुत सारी ऐसे ज्ञान की चीज़ें होती है जो हमें पता नहीं चलती है ना। तो लाइफ भी बिल्कुल एक स्कूल है, वहाँ पर हमें बहुत सारे कड़वे अनुभव भी होंगे, कभी मार भी पड़ेगी, कभी कभी जो है प्यार भी मिलेगा, है ना। तो इन सारा ये एक जर्नी है, एक सफ़र है, और जिससे जो है हमें सबक सीखते जाना है, कुछ चीज़ें सीख कर लाइफ में आगे बढ़नी भी है, ठीक है। तो स्कूल की तरह लाइफ को जो है साईं बाबा ने डिफाइन किया है। तो ये अभी सीखने का समय है, है ना। कुछ चीज़ें लर्न करना है हमें और भी सीखते जाना है, है ना। अच्छी सच्ची कड़वी मीठी सारी चीज़ें, इनका अनुभव हमें इस स्कूल में करना है गाइज, ठीक है। एक और निकालते हैं बैलेंस। देखिए तीसरी बार आपकी रीडिंग में बैलेंस का शब्द इस्तेमाल हो गया है। फिर से वही कहा गया है, balance in energy will curb oscillations, do breathing exercise. Balance कीजिए आपकी ज़िंदगी में, ना ही आपके हेल्थ में बैलेंस है, यहाँ पर नजर आता है कि आपकी बैलेंस किसी चीज़ में भी नहीं है, है ना। क्योंकि बैलेंस कैसे होगी जब आप पास्ट में ही उलझे रहोगे, जब आप बीती बातों को आप भूल नहीं पाओगे, है ना, आप जो है नई ज़िंदगी की शुरुआत नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले गाइज प्लीज़ बैलेंस कीजिए, ठीक है, अपनी ज़िंदगी को हर चीज़, मैंने कहा ना कि इमोशंस, अगर इमोशंस में बहते हो तो बैलेंस में बहो। किसी को अगर आप किसी के लिए कुछ अच्छा करते हो तो भी बैलेंस में करो, क्योंकि अपने लिए भी आपको सोचना है, अपने लिए भी आपको करना है। हद से ज़्यादा किसी भी चीज़ को मत करो, है ना। उसका जो नेगेटिव इफेक्ट होता है उसके बारे में भी सोचो कुछ करने से पहले। So please balance your life, ठीक है। चलिए देखते हैं कि एंजल की तरफ से आपके लिए क्या है, इस डेक से क्या है।
आस्क योर एंजल्स, कोई भी समस्या हो, कोई भी तकलीफ हो, एंजल्स यहाँ पर क्यों कह रही है कि आस्क योर एंजल्स, इसका मतलब है कि आपकी समस्याओं का समाधान एंजल्स के पास है। एंजल्स आपका साथ दे रही है, एंजल्स आपके, आपके ही साथ खड़ी है, वो आपके साथ कम्युनिकेट करना चाहती है, वो आपके साथ बात करना चाहती है, एंजल्स आपकी मदद करना चाहती है। तो जो भी मांगना है, जो भी आपको चाहिए, जो भी आपकी तकलीफ है, जो भी आपकी समस्याएं हैं, उसे जो है आपको एंजल्स से ही मांगना है, क्योंकि एंजल्स बिल्कुल आपके दोस्त जैसी है, आपके साथ है, आपके सपोर्ट के लिए तैयार है, ठीक है। तो किसी इंसान से मदद लो ना लो, प्लीज़ ईश्वर से और एंजल से ही आपको अपनी सारी चीज़ें शेयर करनी है गाइस। और आने वाला दिन बहुत बहुत सारी चीज़ें हैं जो खूबसूरत ढंग से बदल रही है, पर उसके लिए आपको भी थोड़ा सा अपने लाइफ को कंट्रोल करना होगा, बैलेंस में लेकर जाओ, है ना। बैलेंस तब होगा जब आप पास्ट की मेमोरी से निकलोगे, आप लाइफ में आगे बढ़ोगे, संतुलन रखकर हर चीज़ को करोगे। हद से ज़्यादा किसी को देना भी नहीं है, हद से ज़्यादा किसी से लेना भी नहीं है, उतना ही दो जितना रिटर्न में आएगा, है ना। वो आपको समझने की ज़रूरत है, चाहे वहाँ पर प्यार देना है, इज्जत देनी है, सम्मान देना है, पैसे देने हैं, इन्वेस्टमेंट करना है, है ना, उतना ही दो जितना आपको रिटर्न में मिले, समझ गए। सो बैलेंस योर लाइफ। तो ईश्वर का संदेश ये था आपके लिए गाइस। आई होप आपको समझ में आई, आई है, है ना, कि ईश्वर आपसे क्या कहना चाहती है, क्या कहा है उन्होंने आपके लिए। और मैं चाहती हूँ कि आप इन सारे फुटस्टेप्स को फॉलो करो, ठीक है। तो इतना कहते हुए गाइस चलिए अब रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Guys welcome back. Pile number two, Scorpio, Capricorn, Pisces, Taurus, Cancer, Virgo, वृश्चिक, मकर, मीन, वृष, कर्क और कन्या। ये है हमारा पाइल नंबर टू जिन्होंने भी सेलेक्ट किया है। चलिए गाइस देखते हैं कि ईश्वर का संदेश आखिर आपके लिए क्या है, कैसे रास्ते पर आपको चलना चाहिए, किन चीज़ों का आपको अवॉइड करना चाहिए, है ना, आपके, आपका प्रेजेंट सिचुएशन कैसा है, आपकी लाइफ की दिक्कतें कैसी है, आने वाला समय कैसा होने वाला है, इन सारी चीज़ों पर आज हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले रीडिंग की जो शुरुआत है वो हम आपकी एनर्जी से ही देखेंगे, ठीक है। रीडिंग लास्ट तक देखिए, क्योंकि मैं बहुत सारे डेक का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि मैं प्रॉपर गाइडेंस आपको देना चाहती हूँ। द वर्ल्ड नंबर 29 आया है, world, and we have fifth chakra. वाह, ये <laughs> थ्रोट चक्रा ओपनिंग की जो है एनर्जी आई है नंबर 39। तो फिफ्थ चक्रा है और वर्ल्ड का कार्ड आया है। उसके साथ यहाँ पर आ, हम दूसरे डेक से यानी कि एंजल की तरफ से भी दो गाइडेंस ले रहे हैं।
नंबर सिक्स यहाँ पर आया है और इसका मतलब क्या है देखिए, वाह। <laughs> और नंबर वन यहाँ पर आया है which is ace of pentacles की एनर्जी है ये। चलिए देखते हैं कि इनका मतलब क्या है। पर मतलब बताऊं इससे पहले मुझे कुछ और कार्ड्स भी लेने हैं। मैं इस डेक से, यानी कि हमारे यूनिवर्स के डेक से भी आपके लिए तीन एनर्जीज ले रही हूँ। देखते हैं कि ईश्वर आपको क्या बताना चाहते हैं। ये तो आपकी एनर्जीज हो गई और ये तो ब्लेसिंग वाली जो है कार्ड्स होते हैं, ईश्वर की ब्लेसिंग या ईश्वर की नज़र में आप कैसे हो, आपकी ज़िंदगी में क्या है। पहले इन कार्ड्स की मैं रीडिंग करूंगी, उसके बाद टैरोट से निकालूंगी, ठीक है गाइस। तो सब्र करके रीडिंग को देखना है, आधा अधूरा नहीं। We have understanding. देखिए सेम कार्ड रिपीट होकर आपके लिए आ चुका है, the world and we are the world. देखिए सेम एनर्जी सेम कार्ड, ठीक है, देख लीजिए। एग्जॉशन नंबर नाइन यहाँ पर निकल कर आया है। तो चलिए गाइज अब बताते हैं आपको कि इन कार्ड्स का मतलब आखिर क्या है, ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहती है, कौन सी जगह पर आपका सुधार होने वाला है, किस जगह पर सुधार की ज़रूरत है, इनके बारे में आपको बताना है। तो सबसे पहले देखिए वर्ल्ड का कार्ड दो बार रिपीट होकर आया है, जो ईश्वर आपको समझाना चाहते चाहते हैं, है ना, कि तुम्हारी ज़िंदगी का ये एक सफ़र है, ये एक जर्नी है जहाँ पर तुमने तुम्हें चलते जाना है, तुम्हें रुकना नहीं है, क्योंकि ये एक ऐसा साइकिल है, एक ऐसा चक्र है जिस चक्र के अंदर तुम हो और इस चक्र के अंदर क्या होता है, है ना, जब तक ये खत्म नहीं होता, ये जब तक ये साइकिल खत्म नहीं होता ना, ऐसे वक्त क्या होता है, कभी बहुत ज़्यादा गम मिलेंगे, कभी रास्ते बहुत मुश्किलों भरे मिलेंगे, कभी बहुत ज़्यादा जो है तकलीफें आपको मिलेगी जिसका सामना आपको करते जाना है। और इसी साइकिल के अंदर में क्या होता है, कभी-कभी बहुत सारी खुशियाँ भी आपको मिलती है, कभी एंडिंग हो जाती है, कभी बिगनिंग हो जाती है, है ना, कभी हम कुछ चीज़ों को खो देते हैं, कभी हम कुछ चीज़ों को पा लेते हैं। तो ये एक साइकिल है, समझ गए, ये एक लाइफ का एक जर्नी है जिस जर्नी में अभी आप चल रहे हो, जो अभी खत्म नहीं हुई है, ठीक है, इसका इसको भी एंड होना है, है ना। अगर आपको लग रहा है कि अभी आपका दौर ऐसा चल रहा है जहाँ पर आपको सिर्फ तकलीफें ही तकलीफें मिल रही है, फाइनेंशियल क्राइसिस हो रखा है, आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, आपकी सेल्फ डेवलपमेंट नहीं हो पा रही है, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ नहीं आ रही है तो आपको सोचना है कि ये जो अभी साइकिल है, ये दुखों वाला जो है एक चक्र चल रहा है, ठीक है? और ये दुखों वाला चक्र फिर खत्म होगा, उसके बाद एक नया साइकिल आएगा जिसमें जो है फिर आपको खुशियाँ ही खुशियाँ मिलेगी, आपके बिगड़े हुए काम बनने लगेंगे, आपको सक्सेस हासिल होने लगेगी, आपका, आप, आपकी लाइफ में जो है वो सारी चीज़ें आपको मिलेगी जिसे आप पाने की चाहत करते थे। तो एक साइकिल कभी भी एक जगह पर टिक कर नहीं रहता। और अभी यहाँ पर जो आपके दूसरे कार्ड्स आए हैं ना, उनको देखकर तो मैं ऐसा महसूस कर रही हूँ कि अभी आपकी जिंदगी का जो दौर है, जो साइकिल है, जो चक्र है, वो दर्द वाला, वाला चल रहा है। जानते हो ऐसा मैंने क्यों कहा? क्योंकि यहाँ पर एक कार्ड आया है जो उन दर्द वाले उन दर्द वाले सफर को दिखा रहा है, जैसे कि घुटन वाला एक कार्ड आया है यहाँ पर number nine and this is exhaustion. इसका मतलब क्या होता है कि आपकी जिंदगी में इतना अंदर एक भयंकर एक घुटन का जो है आप महसूस करते हो, है ना, जैसे कि जैसे कि you know किसी ने आग लगाकर, है ना, धुआँ भर दिया है आपके अंदर और आप जो है ना खुलकर देख पा रहे हो, ना ना ही यहाँ पर क्लैरिटी है, आपको सांस लेने में तकलीफ होती है, आपको जो है चीज़ों को समझने में तकलीफ होती है, आप अंदर अंदर रो रहे हो, आप अंदर अंदर बिलख रहे हो, आपको आज़ादी नहीं है, आप आपको जो है यू नो आपको किसी की मदद नहीं मिल पा रही है। तो यानी कि आप किसी के साथ उस घुटन को, उस पेन को, उस तकलीफ को आप शेयर नहीं कर पा रहे हो, है ना। इस तरीके से घुट घुट कर आप जो है अपनी जिंदगी को जी रहे हो। तो इस एनर्जी को देखकर मैंने कहा कि अभी आपकी जिंदगी का जो साइकिल है वो अच्छा साइकिल नहीं चल रहा। इसमें आप ये दौर, इस दौर में आपको इन चीजों का सामना करना पड़ रहा है, है ना, जहां पर आपका तकलीफ साझा करने वाला कोई नहीं है, आपके दर्द को बांटने वाला कोई नहीं है, आपको इस इस अंधेरी गुफा से, इस अंधेरेपन से निकाल कर बाहर खींच कर निकालने वाला कोई नहीं है। इस तरीके से जो है आप एक you know ज्वालामुखी के टॉप पर बैठे हुए हो, जो किसी भी वक्त जो है अपने इमोशंस पर काबू ना पाए, कंट्रोल ना पाए और टोटली जो है आप खत्म हो जाओ। आप जो है अपने अंदर के गुस्से को निकाल फेंको। आपका गुस्सा जब फूटेगा तो शायद कितनों की जिंदगी बर्बाद कर जाएगा। तो इस तरीके से एक जो है ना, ये जिसे मैं ज्वालामुखी कहती हूँ, है ना, वो अंदर ही अंदर स्टोर होता चला जा रहा है, क्योंकि आप, आप जो है निकल नहीं पा रहे हो इस घुटन से। तो समझ गए, ये एक दर्द वाला दौर आपका साइकिल चल रहा है जो बहुत जल्द खत्म होगा, डेफिनेटली बहुत जल्द यहाँ पर खत्म होने वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं उन कार्ड्स के बारे में जो यहाँ पर निकल कर आया है। चलिए यहाँ पर सिक्स ऑफ जो है सोर्ड्स की एनर्जी निकल कर आई है। इसमें क्या कहा गया है, देखिए, the end of challenging times. मैंने अभी आपसे क्या कहा था कि अभी ये जो साइकिल है वो खत्म होगा, ठीक है। यानी कि अभी का जो वक्त है, अभी का जो ये समय है, वो बहुत सारे चैलेंजेस से भरा हुआ है गाइस आपकी जिंदगी में, है ना। आप इन चैलेंजेस को जो है स्वीकार करते चले आए हो, है ना। चैलेंजिंग दिन आपने देखे हैं, लोगों ने आपके साथ बहुत सारे चैलेंजेस किए हैं और आप, आपने शायद उनका डटकर सामना भी किया है, है ना। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि वो बुरा दौर, वो बुरा समय जहाँ पर आपको चैलेंजेस मिल रहे थे, है ना, वो बुरा दौर खत्म हो गया है। देखिए साफ साफ यहाँ पर वर्ड आ चुका है, the end of challenging times, वो समय खत्म हो गया है। देखिए मैच हो गया ना बिल्कुल आपके साइकिल से। थिंग्स आर लुकिंग अप, अब जो है चीजें सामने की तरफ बढ़ने वाली है, आगे की तरफ जाने वाली है आपकी चीजें, आपकी जिंदगी, है ना। आप रुकेगी नहीं, थमेगी नहीं, थमेगी नहीं, क्योंकि वो वो समंदर, वो तूफान अब यहाँ पर थम चुका है, ठीक है। आप चीजें आगे बढ़ने वाली है। अब वेलकम रिलीफ, देखिए आप जो है बहुत सुकून पाने वाले हो। देखिए यहाँ पर घुटन थी, एग्जॉशन का मतलब क्या होता है गूगल कर कर देख लो, डिक्शनरी जो है देख लो आप, है ना। अब यहाँ पर एक वर्ड आया है रिलीफ, यानी कि अब जो है सुकून भरी सांसें लेने का समय आ गया है। आपको इन दर्द से, तकलीफों से जो है निकाला जा रहा है, क्योंकि वो समय खत्म हो चुका है, चैलेंजेस का दौर खत्म हो चुका है। आप किनारे पर आ चुके हो गाइस, आप किनारे पर, ये सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी होती है, ठीक है। सफर, मुश्किलों का दौर, सारा चैलेंजेस का सामना करके अब आपकी जिंदगी में सुकून आपको मिल रहा है। Finding your way to a peaceful place, आप एक ऐसे जगह को तलाश कर रहे हो जहां पर आपको शांति मिलेगी, जहां पर आपको सुकून मिलेगा। समझ गए ना कि पुरानी बातें, पुरानी चीजों से आपका जो है पीछा छूट रहा है यहाँ पर। द एंड ऑफ डिप्रेशन और एनी रिलीज, देखिए मैंने कुछ देर पहले आपसे ये भी कहा था, है ना, कि इतना ज़्यादा तकलीफ है आपके अंदर में, इतना ज़्यादा एंग्जाइटी है, है ना, इतना ज़्यादा आपके अंदर एक ज्वालामुखी है जो किसी भी वक्त फट सकता है, इस इस कंडीशन में हो, पर ईश्वर आपको इस इस फटने से, मतलब इस चीज़ के एक्सप्लोजन होने से पहले ही आपको निकाल रही है, है ना। आपको वो मौका ही नहीं देगा कि आप टूट जाओ, आप बिखर जाओ, आप दूसरों की दूसरों की ज़िंदगी भी खराब कर दो अपने गुस्से की वजह से, वो मौका आपको नहीं दिया जाएगा। ईश्वर आपको उससे पहले ही निकाल रहे हैं, है ना। आप अपने लिए एक शांत जगह ढूंढ रहे हो, आप अपनी ज़िंदगी में शांति ला रहे हो, है ना, मतलब आप जो है पीस की तरफ आगे बढ़ रहे हो। द और यहाँ पर देखिए अगर आपको कोई जो है बीमारी भी, बीमारी का भी अगर आप सामना कर रहे हो तो वो भी जो है अब ख़त्म हो रहा है। आपको जो है अच्छे हेल्थ से जो है नवाजा जा रहा है। ईश्वर आपकी तकलीफ को को भी जो है कम कर रहे हैं। ट्रैवल और ट्रैवल और रिलोकेशन। और ऐसा भी हो सकता है कि आप बहुत जल्द किसी लॉन्ग हॉलीडे पर जाओ, वैकेशन पर जाओ, आप शिफ्ट करो, है ना। आप अपने आ, मतलब आपकी जर्नी शिफ्ट हो रही है। एक तो आपका देखिए कर्मा ही शिफ्ट हो रहा है, साइकिल ही शिफ्ट हो रहा है, और साथ साथ उस शिफ्टिंग के बाद आपकी ज़िंदगी में भी जो है कुछ शिफ्टिंग यहाँ पर आ रही है। घर बदल सकते हो, जॉब प्लेस बदल सकते हो, अब्रोड भी आप जा सकते हो ट्रैवल के लिए या फिर स्टडीज़ के लिए या फिर जॉब के लिए, है ना। तो ट्रैवलिंग का यहाँ पर बहुत अच्छा समय आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, जहाँ पर भाग्य के, के साथ साथ ज़िंदगी भी आपकी बदल रही है। अब देखिए फिफ्थ चक्रा का कार्ड आया है नंबर थर्टी नाइन। ये कार्ड बताता है कि आप में से कुछ लोग ऐसे हो ना गाइस जिसे जिसके जिसको जो है वोकल वॉइस में समस्याएं हैं। ये जो है फिफ्थ, ये जो है थ्रोट चक्रा ओपनिंग का कार्ड होता है है ना? फिफ्थ चक्रा मतलब ये जो हमारे गले का जो चक्रा होता है, वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा समस्या है। और जिस इंसान को ये थ्रोट चक्रा ब्लॉकेज होती है ना, वो इंसान खुलकर अपनी, देखो सेम आया है ना, देखो वो इंसान खुलकर अपनी भावनाएं नहीं बता पाएगा, है ना, वो बोल नहीं पाएगा, बोलकर लोगों को समझा नहीं पाएगा, क्योंकि इंसान जो है बोल कर ही लोगों को अपनी बातें रखता है, है ना। वो फ्रीडम आप में नहीं है। आपको लगता है कि गले तक चीज़ें आती है पर आप कह नहीं पाते, है ना, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत होती है पर आप मांग नहीं पाते। इसके वजह से बहुत सारी चीज़ों से ना आप जो है आप आप छूट जाते हो, मतलब बहुत चीज़ें पाने से आप छूट जाते हो क्योंकि आप मांग नहीं सकते। आपको लगता है कि मैं मैं नहीं बोल पाऊंगी, मैं किसी से एक्सप्रेस नहीं कर पाऊंगी, मैं कुछ कह नहीं पाऊंगी, तो गले तक आकर चीज़ें जो है अटक जाती है। आप किसी से झगड़े भी नहीं कर सकते हो, ऐसा लगता है गाइस आपको देखकर ना कि आपको किसी ने बुरा भला भी कह दिया तो आप फाइट बैक नहीं करते हो, क्योंकि आपको लगता है कि आप बोलोगे तो जीत ही नहीं पाओगे, लोग आपको हरा देंगे। तो इसी वजह से भी ना बहुत सारी चीज़ें शेयर नहीं कर पाते हो और अंदर ही अंदर घुटते चले जाते हो। तो पर अच्छी बात यहाँ पर यह है कि अब देखिए ये कम्युनिकेशन का यहाँ पर जो स्ट्रेंथ है वो आपको दिया जा रहा है। बोलचाल में अगर आपको प्रॉब्लम है, फीलिंग्स एक्सप्रेशन में अगर आपको प्रॉब्लम है, तो वो एक्सप्रेशन वाली चीज़ें अब यहाँ पर जो है अब खुलती हुई नजर आई है। अब आप खुलकर अपनी भावनाएं लोगों से शेयर करोगे, लोगों को बताओगे। स्पीच you know मतलब बोलने में, स्पीच देने में, है ना, लोगों तक अपनी मन की बातें बताने में जो है अब आप सक्षम होने वाले हो। तो थ्रोट चक्रा ब्लॉकेजेस अगर है, है ना, कम्युनिकेशन का अगर ब्लॉकेजेस है तो वो यहाँ पर ओपन हो रहा है। समझ गए? देखिए इसीलिए मैंने कहा था कि अंदर घुटन है, घुटन है, क्योंकि आप बोल ही नहीं पाते, आप लोगों से अपना दर्द शेयर ही नहीं कर पाते, इस तरीके का तकलीफ आप महसूस करते हो, है ना। तो वो अब यहाँ पर ओपन हो रहा है। चलिए अब बात करते हैं इस कार्ड के बारे में जो यहाँ पर आया है, a wind full of abundance. देखिए ये कार्ड क्या बता रहा है कि है ना, wind fall of abundance, wise counsel और गुड फॉर्च्यून। समय आ गया है गाइस कि आपकी जिंदगी में देखिए हवा, हवा के जो झोंके होते हैं ना, वो झोंके जो है अब आपकी जिंदगी में अबंडेंस लेकर आ रहा है, तरक्की लेकर आ रहा है, सक्सेस लेकर आ रहा है, प्रोग्रेस लेकर आ रहा है। यानी कि इच्छाओं से भी बड़ी जो इच्छाएं होती है वो पूरी हो रही है, चाहत से भी बड़ा जो है चीज़ें आपको मिल रहा है, जो चीज़ें मांगी नहीं है वो चीज़ें भी आपको मिल रही है। तो अबंडेंस देखिए वर्ड ही आ चुका है अबंडेंस का, अ विंड फॉल ऑफ अबंडेंस, है ना, आपको दिया जा रहा है आपकी ज़िंदगी में। देखिए एक, एक लड़की का अगर आप पिक्चर देखोगे तो वो चल रही है, पैदल चल रही है और उसका, उसका, उसका जो कदम है वो कहाँ पर है, इस महल की तरफ है। यानी कि आपके ज़िंदगी में अब है ना, आपका जो सफ़र है वो आपको इसी महल तक लेकर जा रहा है जहाँ पर किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। सपनों का घर, है ना, सपनों का घर है ये आपका जो आपको मिल रहा है, और इस घर के अंदर वो सारी चीज़ें होगी, एक हैप्पी फैमिली होगी, है ना, सक्सेस होगा, है ना, जॉब होगी, अच्छा जॉब होगा, अच्छी पोजीशन होगी, वो सारी चीज़ें जो है हवा के झोंके की तरह आपको ईश्वर दे रहा है, क्योंकि आपने जो है एक लंबा सफ़र तय किया है, दर्द भरा सफ़र आपने ऑलरेडी तय कर लिया है। अब, अब वक्त आया है कि आपको वो सारा अबंडेंस मिले, ठीक है। अब देखिए an exciting career opportunity, good fortune, अब शब्द ही आ गया है गुड फॉर्च्यून, यानी कि गुड लक, अच्छी तकदीर। देखिए अच्छी तकदीर का समय आ गया है आपका, ये समय बहुत बुरा गया है, अब जो है तकदीर भी पत-, पलट रही है, तकदीर भी आपकी जो है बदल रही है। गुड फॉर्च्यून जो है आ चुका है आपका। व्हील ऑफ फॉर्च्यून भी देखिए, ये वर्ड व्हील ऑफ फॉर्च्यून का है, है ना, यानी कि तकदीर का पहिया आपके लिए ही घुमा है। An exciting career opportunity, career के लिए भी बहुत अच्छा समय है, है ना। अगर आप कैरियर को लेकर बहुत ज़्यादा थक गए हो, है ना, आप जो है जॉब के लिए अप्लाई करते करते थक गए हो, आप प्रमोशन के लिए रोते रोते थक चुके हो, आप लोगों के सामने गिड़गिड़ा चुके हो, है ना, अब देखिए समय आ गया है कि आपको कैरियर में भी जो है अच्छा सक्सेस हासिल हो, डेवलपमेंट हो, प्रोग्रेस हो, आपको जो है हाई हाईली जो है आपको रिकमेंड यहाँ पर किया जा रहा है और ईश्वर आपके साथ है गाइस, ठीक है। देखिए लुक्रेटिव कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट भी आप हासिल कर सकते हो। अगर आपने कहीं पर जो है प्रपोजल वगैरह दिया हुआ है तो कॉन्ट्रैक्ट भी जो है आपको ही आ, मिल रहे हैं यहाँ पर। Significant purchases like a home और व्हीकल। देखिए आप कोई अगर कुछ चीज़ परचेस करने के बारे में सोच रहे थे, एक अच्छा घर अगर आप चाहते हो, व्हीकल अगर आप खरीदने, खरीदने के बारे में सोच रहे थे, है ना, तो वहाँ पर भी देखिए आपको सक्सेस ही सक्सेस, सक्सेस हो रही है। आप जो है बहुत जल्दी उनकी खरीदारी भी करते हुए नजर आए। तो बहुत ज़्यादा अबंडेंस यहाँ पर है और ये सारे जो अबंडेंस है वो इसलिए हो रहे हैं क्योंकि आपका चक्रा कहीं ना कहीं अब जो है ख़त्म होने के स्टेज पर है, समझ गए। और एक नया, एक नया सफ़र आपका स्टार्ट हो रहा है। अब आया है कार्ड अंडरस्टैंडिंग का। ये एनर्जी हमें बताती है कि अब आपको लोग समझने लगेंगे, है ना, अब लोग आपकी वैल्यू करने लगेंगे, लोग आपके साथ, आपका साथ देने लगेंगे, है ना। हो सकता है कि अब तक लोग आपके इस, अ, एक्सप्रेस ना कर पाने की वजह से लोग आपको समझ नहीं पा रहे थे, आपके दिल के दर्द को, अ, जो है शेयर नहीं कर पा रहे थे, आपकी मदद नहीं कर पा रहे थे। पर अब जो है आपके आसपास जितने भी लोग हैं गाइज, है ना, वो आपकी मदद के लिए आगे आएंगे, आपको अंडरस्टैंड करेंगे, आपका साथ देंगे, क्योंकि आप खुद एक ऐसे इंसान हो जो दूसरों की तकलीफों को बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंड करते हो, समझते हो गाइज। तो अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर आई है, यानी कि लोग, लोगों द्वारा ही अब आपको, है ना, हेल्प मिलने वाली है। यहाँ पर लोग आपकी कदर करेंगे, आपकी रिस्पेक्ट करेंगे, they will understand your feelings. समझ गए? साफ शब्दों में मैं अगर कहूँ कि लोग आपकी फीलिंग्स को, आपके इमोशंस को आप वैल्यू देने लगेंगे, समझने लगेंगे, समझ गए? तो चलिए गाइज, ये तो वो कार्ड्स हैं जो मैंने आपके लिए निकाले हैं। चलिए देखते हैं टैरोट से आपके लिए आखिर क्या है।
Ten of swords, five of cups. देख लीजिए, घुटन घुटन घुटन। देख लीजिए गाइस, आपकी एनर्जी ऐसी निकल कर आई है, है ना। तो ईश्वर ने क्या आपसे झूठ बोला है? बिल्कुल जैसे आप हो वैसे ही कार्ड्स यहाँ पर निकल कर आए हैं, देख लीजिए। We have seven of wands, queen of cups. Bottom में एक कार्ड नजर आया है, <laughs> टू ऑफ कप्स। ओके, तो गाइस चलिए यहाँ पर देखिए क्या नजर आता है। देखिए ten of swords, five of cups and we have five of wands, है ना। नंबर फाइव भी आज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और नंबर टेन भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट नजर आता है। तो यहाँ पर ईश्वर आपसे संदेश देना चाहते हैं कि उनको पता चल गया है, है ना, कि आपने ज़िंदगी में बहुत सारे धोखे खाए हैं, बहुत सारी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में एंड हुई है, बहुत सारी चीज़ें आपने खोई है। हो सकता है कि अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ खो दी, हो सकता है कि सक्सेस का दरवाज़ा बंद हो गया, हो सकता है कि बहुत सारे रिश्ते आपने खो दिए, हो सकता है कि किसी का ट्रस्ट आपने तोड़ा है या आपका ट्रस्ट किसी ने तोड़ दिया है। तो कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में चीज़ें एंड हुई है और आपको पता चल गया। फिर से जो है देखिए यहाँ पर एंडिंग का कार्ड आया है जो जाकर जुड़ता है हमारे इस वर्ल्ड के कार्ड से। वर्ल्ड का कार्ड भी बताता है एक चक्र था, एक समय ऐसा चल रहा था, बुरा दौर चल रहा था जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें हुई है। आपने बस खोया नहीं है, है ना। आपका तो भरोसा ही जो है ज़िंदगी से उठ चुका है, आपका विश्वास लोगों से उठ चुका है, आपका विश्वास अपनी तकदीर से भी उठ चुका है। आप गिर चुके हो पर आप उठ नहीं पा रहे हो, आप खुद को संभाल नहीं पा रहे हो, आप ज़िंदगी को आगे जी नहीं पा रहे हो। कहीं ना कहीं ईश्वर को लग रहा है कि आपको ऐसा महसूस होता है ना कि मेरे सारे के सारे दरवाजे बंद हो चुके हैं, अब मैं जीऊँ तो कैसे जीऊँ, अब मैं उठूँ तो कैसे उठूँ, मेरे अंदर ना ही हिम्मत है, मेरे अंदर ना ही ताकत है, ना ही मेरे अंदर कॉन्फिडेंस है, ना ही मुझे खुद से प्यार है, ना ही मुझे किसी और से प्यार है। तो इस तरीके से जो है एक एक ज़िंदगी है ना अपने आप को तबाह करके लुटा कर जो है बैठी हुई है और जो है बस अपनी ज़िंदगी का जो है बुरे ख्वाबों को जो है जी रहा, जी रहे हो आप, बुरे सपनों में आप जी रहे हो, जहाँ पर रोशनी की किरण आपको बिल्कुल ही नज़र नहीं आती, आपको अपने अंदर जान ही नज़र नहीं आती। फाइव ऑफ कप्स यहाँ पर आया है जो हमें बता रहा है कि कितनी ज़्यादा मायूसी है, है ना। आपको लग रहा है कि आपको, आपके, आपको प्यार करने वाला कोई नहीं है, आपको लग रहा है कि आपका साथ देने वाला कुछ नहीं है, कोई नहीं है। आपको लग रहा है कि आपने ज़िंदगी से बहुत सारे अहम चीज़ों को खोया है, गुमा दिया है, है ना। आप अभी भी चाहत रखते हो उन चीज़ों को हासिल करने की, पर क्योंकि आपके पास जो ईश्वर ने दिया है आप उससे खुश नहीं हो, आपको और चाहिए, है ना। आपको वो चाहिए जिसे आप चाहते हो, है ना, जिसे ईश्वर ने आपको दिया है उनमें आपको अभी इंटरेस्ट नहीं है। समझ गए? तो यहाँ पर देखिए एक बहुत ही बहुत ही मासूम सा इंसान जिसे ज़िंदगी ने बहुत सारे थप्पड़ मारे हैं। गाइज मुझे ये कहते हुए बिल्कुल भी दुख नहीं होता, क्योंकि मैं देख रही हूँ, है ना, क्योंकि मैं देख रही हूँ आपकी हालत को यहाँ पर। मैं क्या दुख मनाऊँ, क्योंकि साइकिल ही जब चक्र ही अभी आपका ऐसा चल रहा है तो इन सारी चीज़ों का you know आपको तो इनका सामना आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि आने वाला जो दिन है वो आपकी ज़िंदगी में देखिए कितनी सारी तब्दीली लेकर आ रहा है, अबंडेंस ले लेकर आ रहा है, यानी कि जो चीज़ें आपने खोई है, है ना, जो आपसे छीन ली गई है, उस उसका जो है भरपूर फल आपको रिटर्न में ईश्वर दे रहे हैं इस चक्र के खत्म होते ही। तो अभी जो है दर्द मत, दर्द में मत रहो कि मैंने खोया है, मुझसे मेरे साथ धोखा हुआ है, मेरी ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें एंड हुई है, मुझे ज़िंदगी नहीं जीना है। जी हाँ, आप में से कुछ लोगों का मन अभी ऐसा ही कर रहा है ना कि मुझे मुझे ऐसी ज़िंदगी का क्या फ़ायदा, ऐसी ज़िंदगी जी कर क्या फ़ायदा, सब कुछ तो मेरा लूट चुका है, सब कुछ तो मेरा ख़त्म हो चुका है, सब कुछ तो मैंने खो दिया है, है ना। तो ऐसी ज़िंदगी का फ़ायदा ही आपको नज़र नहीं आता, है ना। बहुत संघर्ष किए, देखिए गाइस फाइव ऑफ वैंड्स आया है, ये कार्ड जो ये एनर्जी जो है आपके संघर्ष को दिखाती है कि कितने लड़े हो आप, है ना, कितना जो है आपने अपने आप को संभाला है, कितना मजबूत बनाकर आपने रखा है, पर ज़िंदगी के हर रास्ते पर जो है आप गिरे हो, सिर्फ गिरे हो, आपको गिराया गया है, लोग आपके साथ नहीं है, लोगों ने आपके साथ दुश्मनी निभाई है, आपका सच्चे दिल से आपको चाहने वाले लोगों की बहुत ज़्यादा कमी यहाँ पर नज़र आती है। पर बहुत जल्दी मैं देख रही हूँ गाइस कि आपने भी ना संघर्ष करते करते आपने क्या किया है, बुरे लोगों को, लोगों से अपना रिश्ता आपने ख़त्म किया है। देखिए सेवन ऑफ वैंड्स आया है कि आपने भी सीख लिया है, you know, कि जो मेरे लिए अच्छा नहीं सोचते, जो मेरे दोस्त के दोस्त का नकाब ओढ़कर जो मेरे साथ दुश्मनी निभा रहे हैं, उन लोगों से भी आपने धीरे धीरे करके जो है दूरी बनानी स्टार्ट कर दी है। आपने लोगों को जो है अपने पास आने से मना कर दिया है, आप लोगों से दूर हो रहे हो, आप ब्लॉक कर रहे हो लोगों को, है ना, क्योंकि आपको जो है आप इन पर भरोसा ही नहीं रहा। तो सेवन ऑफ वैंड्स जो है रिस्ट्रिक्शंस वाली एनर्जी, दूर होने वाली एनर्जी या दूर करने वाली एनर्जी ही होती है, है ना, क्योंकि आप समझ चुके हो कि लोगों की नीयत आपके लिए अच्छी नहीं थी, लोग आपको सिर्फ दगा या धोखा देते थे, है ना। तो अब आपको जो है मजबूत जो है देखिए परिस्थिति ने ही आपको कहीं ना कहीं मजबूत बना दिया है, है ना। क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड आया है जो आपके साफ और सच्चे दिल को दिखाता है, अभी भी आपके इंतजार को दिखाता है।
आप खुद चाहते हो, है ना, कि आपकी ज़िंदगी में प्यार आए। आप खुद चाहते हो कि आपको, आपका जो ये खाली, खालीपन है, ये कप, ये खाली कप है गाइस, जिसे लेकर आप इंतज़ार कर रहे हो ना कि देखिए जो चीज़ें आपने खो दी है, काश कि वो चीज़ें फिर से वापस आपकी ज़िंदगी में आए, आपके इस सूने जीवन को भरे, आपके मन को भरे। आपका मन अभी बहुत खाली है, आपका मन जो है सुकून में नहीं है, आपके मन में बहुत दर्द है और आपका जो है इनोसेंट हार्ट है ना, वो अभी भी इस प्यार को पाने के लिए जो है बेताब है। काइंड हार्टेड पर्सन हो गाइज आप, है ना। आप जो है बहुत प्यार देने वाले इंसान हो। प्यार पाए, पा सकते हो या नहीं सकते इससे आपको मतलब नहीं है, पर आपने जो है देने में कभी भी अपने हाथ तंग नहीं किए हैं। बहुत प्यार दिया है आपने लोगों को, बहुत जो है सम्मान आपने दिया है, बहुत एडोर करते हो, फीलिंग्स की कदर करते हो, रिस्पेक्ट आप करते हो, तो बदले में उसी की जो है इच्छाएं करते हुए आपकी ज़िंदगी यहाँ पर जो है रुकी हुई मुझे नज़र आती है। पर ध्यान दीजिए, ईश्वर ने आपके लिए बहुत सारी ब्लेसिंग्स यहाँ पर जो है प्रिपेयर करके रखी हुई है, जो इस चक्र के ख़त्म होते ही जो है आपको दे दी जाएगी, आपको मिल जाएगी। वी आर द वर्ल्ड का कार्ड आया है जो ये बताता है कि आप सिर्फ इस जर्नी में अकेले नहीं हो, है ना। देखो वी का मतलब मैंने कहा है ना कि ये वर्ड जब आ जाए तो समझ लो कि आप, आपका जो ये सफ़र है वो अकेला नहीं है। इस आई में किसी और को भी जो है शामिल किया जा रहा है और आपको भी बनाया जा रहा है, यानी कि ये जो जर्नी है आपको किसी के साथ तय करनी है। कोई होगा जो आपकी भरपूर मदद करेगा, जो आपका हम सफ़र होगा, जो आपको हर दर्द से निकालेगा, जो आपको तकलीफों से निकालेगा, जो आपको गाइड करेगा, है ना। तो ऐसा जो है एक हम सफ़र भी बहुत जल्द आपके साथ टकराने वाला है इसी, इसी वर्ल्ड के ख़त्म होते ही, यानी इसी साइकिल के ख़त्म होते ही। चलिए अब देखते हैं कि साईं बाबा की तरफ से आपके लिए गाइडेंस क्या है। Believe, don't believe everything that you think for it's not a reality. तो शायद ये भ्रम की बातें साईं बाबा आपसे कह रहे हैं। हो सकता है कि आप एक ऐसे इंसान भी हो जो हर चीज़ पर बिलीव कर लेते हो, है ना, हर इंसान पर बिलीव कर लेते हो। लोग आपसे आकर झूठ भी बोल रहे हैं तो आपको लगता है कि ये इंसान सच्चा ही होगा, सच ही बोल रहा होगा। लोग आकर आपके सामने फेक करने की कोशिश करते हैं, यानी कि दिखावा करने की कोशिश करते हैं कि वो आपके साथ है, वो आपके अच्छे गुड फ्रेंड है, वो आपके बेस्ट फ्रेंड है, या फिर वो आपके, आपके हर दर्द में आपका साथ देंगे। बहुत सारे फेक प्रॉमिसेस भी आपके साथ लोगों ने किए होंगे, है ना। और आप जो है ये अपने इस भोलेपन की वजह से, अपने आपका खुद का दिल साफ है ना, तो वो इंसान दूसरों में ही जो है सच्चाई ही देखता है, दूसरों को भी अपने जैसा ही सोचता है। तो ईश्वर आपसे कह रहे हैं, साईं बाबा आपसे कह रहे हैं कि हर जो चीज़ दिख रही है उस पर बिलीव मत करो, क्योंकि हर दिखती हुई चीज़ है ना वो सच नहीं होती है, ठीक है। तो आपके बिलीव सिस्टम में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, है ना, थोड़े से अपने नज़रिए को बदलो, है ना, क्योंकि जो दिख रहा है वो हमेशा सच नहीं होता। ये भी हो सकता है कि कुछ चीज़ों का भ्रम आपके मन के अंदर है।
हो सकता है कि सच्चाई अभी तक आपके सामने आई नहीं है। जिस चीज़ को आप धोखा सोच रहे हो, जिस चीज़ को आप बिट्रेयल सोच रहे हो, हो सकता है कि वो वैसा है ही नहीं। ये भी हो सकता है। सिक्के का दूसरा पहलू ये भी हो सकता है कि आपने अपने मन के अंदर वो भावनाएं बैठा ली है और, और रियलिटी कुछ और है। हो सकता है कि धोखा नहीं दिया गया आपको, हो सकता है कि परिस्थिति ऐसी थी, है ना। हो सकता है कि आप लोगों को बेवफा महसूस कर, <coughs> कर रहे हो, पर हो सकता है कि वो इंसान बेवफा नहीं था, है ना। तो इसीलिए जो है, जो चीज़ें हमेशा खुली आंखों से दिखती है वो हमेशा सच नहीं होती, वो भ्रम भी हो सकता है, है ना। आपकी सोच जो है, उस सोच में जो है शायद पर्दा पड़ा हुआ है, ऐसा भी हो सकता है, है ना। तो ईश्वर कह रही है कि बिलीफ को थोड़ा सा ठीक कीजिए। ट्रस्ट, ट्रस्ट यहाँ पर एक शब्द आया है जो भरोसे को दिखाता है। Be patient even though you don't have the answer, wait and trust. आपको संयम रखना है, है ना। आपके पास शायद सवालों के जवाब भी नहीं है। साईं बाबा कह रहे हैं कि, अ, इतना ज़्यादा भ्रम टूटा है आपका, इतना मतलब ज़िंदगी में इतना ज़्यादा सदमा मिला है आपको। देखिए ट्रस्ट यहाँ पर कितना ब्रेक हुआ है, दस तलवारों वाली एनर्जी आई है, है ना। और ये कह रहा है कि शायद आपका भरोसा टूट भी चुका है, है ना। फिर भी आपको सब्र करना है, है ना। बहुत सारे सवाल है जिसका आंसर अभी भी आपको मिलना है, है ना। तो बस आपको फेथ रखना है साईं बाबा पर कि आपके हर सवाल के जवाब आपको दिए जाएंगे, मिल जाएगा। कोई भी अधूरा चीज़ रहता नहीं है और आपके सवाल भी अधूरे ख़त्म नहीं होंगे, उनका जवाब भी आपको बहुत जल्दी मिलने वाला है। So you have to have trust. समझ गए गाइस। चलिए एंजल की तरफ से एक गाइडेंस देखते हैं। रोमांस, वाह। मैंने आपसे ये भी कहा था कि यहाँ पर एक कार्ड आया है जिसमें एक वर्ड है वी, और जो दिखाता है हमको, यानी कि सिंगुलर नहीं, यहाँ पर अकेले नहीं, डुअल एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है। और बहुत जल्दी देखिए आपकी ज़िंदगी में रोमांस आ रहा है, रोमांटिक चीज़ें आपकी ज़िंदगी में आ रही है। आपके अंदर के घुटन से, आपके अंदर के अकेलेपन से आपको जो है मुक्ति मिल रही है, है ना। आप किसी के साथ, है ना, अपनी ज़िंदगी को जीते हुए, उनके साथ अपनी, अपने हर प्यार को, है ना, अपने इमोशंस को, अपनी फीलिंग्स को आप शेयर करते हुए, है ना, उनके साथ इंटीमेट रिलेशनशिप बनाते हुए, आप जो है नज़र आए हो। तो यहाँ पर भी देखिए वी वाली ही एनर्जी है, यहाँ पर एक नहीं दो है, male and female, masculine and feminine energy दोनों ही यहाँ पर नज़र आई है, जो साथ मिल रहे हो, एक हो रहे हो, है ना। तो ये समय भी आ रहा है, रोमांटिक पल आपको दिया जा रहा है गाइज। ये साइकिल जो है ना वो बहुत सारी चीज़ें बदल रही है आपकी ज़िंदगी में, ठीक है। तो इन चीज़ों को एक्सेप्ट करना है। और मैं सबसे पहले कहूँगी आपसे कि यहाँ पर जो कमी नजर आई है वो ये है कि आप आप थोड़े से भ्रम में हो गाइस, है ना, आप थोड़े से भ्रम में हो, चीज़ें आपके सामने क्लियर नहीं हुई है, तो बस टाइम का इंतज़ार करो। सारी चीज़ें जिसे आप धोखा सोच रहे हो शायद वो धोखा नहीं है, है ना। आपको लग रहा है कि आपके अंदर एक ज्वालामुखी है, आपके अंदर दर्द है, आपको बिट्रे किया गया है, लोगों ने आपको साथ नहीं दिया है, तो अगर ऐसा हुआ भी है तो वो परिस्थिति आप बदल रही है। आप, आप देखिए अपना डायरेक्शन ही चेंज कर रहे हो लाइफ का, है ना। आप वो समय आ गया है, चैलेंजिंग जो चैलेंजेस जो थे वो आपने, आपने पार कर लिया है, अपनी ज़िंदगी का एग्जाम आपने पार कर लिया है, है ना। तो अब जो है आपकी ज़िंदगी में सारे ब्लॉकेजेस भी खुल रहे हैं, है ना। आप जो है खुलकर अब एक्सप्रेस भी करोगे चीज़ों से। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अबंडेंस आ रही है आपकी ज़िंदगी में, हवा के झोंके की तरह अबंडेंस आपसे आकर अब टकराने वाली है, ठीक है। तो गाइज ये थी वो रीडिंग, वो संदेश जो ईश्वर आपको देना चाहते थे। आई होप आपको समझ में आई है कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, है ना। अपने आप को ब्लेम करना छोड़ो, इस घुटन से निकल, निकलने की कोशिश करो, ठीक है। और जो है फ्यूचर का इंतज़ार करो, ठीक है। इतना कहते हुए चलिए अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।